In, on और एट कभी भी दिक्कत नहीं आएगी अगर इस तरीके से समझ लिया। देखिए, इन का मतलब होता है वॉल्यूम या फिर एरिया। जब हम किसी चीज के अंदर की बात करते हैं, किसी चीज के एरिया की बात करते हैं, उस केस में जो हम preposition लगाते हैं वो इन होता है। फॉर एग्जाम्पल ये वाला, अगर मैं किसी के सरफेस की बात कर रही हूँ, किसी चीज के ऊपर ऊपर चीज की बात कर रही हूँ, तो मैं जो preposition लगाती हूँ वो होता है ऑन। और जब मुझे ना ही एरिया से मतलब है, ना ही मुझे उसके सरफेस से मतलब है, मेरे लिए वो चीज़ केवल और केवल एक पॉइंट है, एक बिंदु है, उस केस में जो हम लगाते हैं preposition वो होता है हमारा एट। एक बार पढ़ते हैं, इन का मतलब क्या होता है एरिया, ऑन का मतलब होता है सरफेस और एट का मतलब होता है पॉइंट। चलिए इसी चीज को समझते हुए इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन जो आपके सामने लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है he is sitting dash a chair. जल्दी से बताइए इन आएगा, ऑन आएगा या फिर एट आएगा। चलिए ध्यान से देखते हैं हम किस चीज की बात कर रहे हैं। अगर मैं एक नॉर्मल चेयर आप लोगों के सामने बनाती हूँ, ये हमारी एक नॉर्मल चेयर है जो मैंने बनाई। बताइए, हम इस चेयर के ऊपरी हिस्से पर बैठते हैं, हम इस चेयर के सरफेस पे बैठते हैं या हम इस चेयर के एरिया में बैठते हैं। ध्यान से अगर आप देखेंगे तो इस चेयर ने जो एरिया कवर किया हुआ है, इस चेयर ने जो पूरा का पूरा एरिया कवर किया हुआ है, हम उसके ऊपर बैठते हैं। और जब भी हम एरिया की बात करते हैं उस केस में जो हम preposition लगाते हैं स्टूडेंट्स वो क्या होता है, वो हमारा इन होता है। अगर ये चेयर नहीं होती, ये एक मोड़ा होता, ये एक स्टूल होता जिसमें कोई भी आर्म्स नहीं है, हाथ रखने की जगह नहीं है, तो उस केस में क्या लगाते? अगर ये चेयर नहीं होती, ये एक नॉर्मल एक मोड़ा होता है, ऐसे एक स्टैंड होता, उस केस में आप यहाँ पे क्या लगाते? उस केस में आप ऑन लगाते। तो जब भी हम किसी चीज के एरिया की बात करते हैं हम इन लगाएँगे। सिमिलरली अगर मैं टेबल की बात करूँ तो टेबल के सरफेस के ऊपर कोई चीज रखी हुई होगी, टेबल के ऊपर उसके सरफेस के ऊपर रखी जाने की वजह से यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे बच्चों क्या आया, ऑन आया। इतनी चीज समझ में आई। तीसरी बात, जब मैं रिसेप्शन डेस्क की बात कर रही हूँ, मेरे दोस्त ने मुझसे पूछा आप मुझे कहाँ पर मिलोगे, मैंने उसको बताया कि मैं रिसेप्शन डेस्क पर मिलूँगी। उसे फर्क नहीं है कि मैं रिसेप्शन डेस्क के एरिया में हूँ या मैं रिसेप्शन डेस्क के सरफेस पे हूँ, उसके लिए जो वो डेस्क है, क्या मैं कह सकती हूँ एक पॉइंट है, एक पॉइंट है जहाँ पर मैं उसे मिलने वाली हूँ। और जब भी हम पॉइंट की बात करते हैं, whenever we talk of point, उस केस में जो हम preposition लगाते हैं वो एट लगाते हैं। तो अगर इस बेसिक से हम सारे सवालों को करेंगे तो कभी भी हमारे इन, ऑन और एट में गलती नहीं होगी। चलिए अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज को समझते हैं, एक थोड़ा सा लॉजिकल चीज समझाती हूँ जिससे आपकी अगली वाली जो अगला जिससे आपका जो अगला पार्ट है वो एकदम सॉल्व हो जाएगा। देखिए, क्या मैं कह सकती हूँ, ये सब चीजें हम मैथ्स में भी पढ़ते हैं कि जो एरिया है वो सबसे बड़ा है, एरिया सबसे बड़ा है, उससे छोटा सरफेस है और उससे छोटा पॉइंट है। I hope सभी बच्चों को ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी कि एरिया हमारा सबसे बड़ा होता है, सरफेस उससे छोटा होता है और उससे छोटा पॉइंट होता है। तो क्या मैं कह सकती हूँ सबसे बड़ी चीजों की जगह हम इन लगाएँगे, उससे छोटी चीज के साथ हम ऑन लगाएँगे और उससे भी छोटी चीज के साथ हम एट लगाएँगे, क्योंकि इन सबसे बड़ा, ऑन उससे छोटा और एट उससे भी छोटा। इसी बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस करते हैं। चलिए, सबसे छोटा क्या है? एट है। तो अगर मैं किसी टाइम की बात करती हूँ, एक पॉइंट ऑफ टाइम की बात कर रही हूँ, चार बजे, पांच बजे, छह बजे, साढ़े छह बजे, साढ़े सात बजे, पॉइंट की बात कर रही हूँ, वो टाइम एक पॉइंट है। जब पॉइंट की बात करी, अभी हमने पढ़ा पॉइंट सबसे छोटा, इसका मतलब यहाँ पे मैंने क्या लगाया, यहाँ पे मैंने क्या लगाया, एट लगाया। I will reach at four P M, मैं चार बजे पहुंच जाऊंगी। चलिए, पॉइंट से हल्का सा बड़ा क्या था? पॉइंट से हल्का सा बड़ा सरफेस था, सरफेस का मतलब था ऑन। तो टाइम से बड़ा क्या होता है? दिन। टाइम से बड़ा क्या होता है? दिन। मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, पंद्रह अगस्त, सोलह जनवरी, दिन टाइम से बड़ा होता है, तो उससे जस्ट बड़ा क्या होता है? ऑन होता है। तो डेज के साथ my dear students हम क्या लगाते हैं? डेज के साथ हम ऑन लगाते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, India got independence on fifteenth of August. India को इंडिपेंडेंस मिला पंद्रह अगस्त को। चलिए, इन अब आने वाला है, एट हम पढ़ चुके हैं, ऑन हम पढ़ चुके हैं। ऑन से थोड़ा सा बड़ा क्या होता है? ऑन से बड़ा होता है इन। डेज से बड़ा क्या होता है? मंथ। एक महीने में तीस या इकतीस दिन होते हैं, डेज से बड़ा क्या होता है? मंथ। तो मंथ के साथ ऑन से बड़ा वाला क्या लगा? मंथ के साथ ऑन से बड़ा वाला इन लगा। तो हमने यहाँ पे क्या लगाया? इन लगाया। For example the exams will start, यहाँ पे हमने ऑन लगाया था क्योंकि ये डे था। He will come in January, क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि मंथ के साथ हम इन लगाते हैं। चलिए, अब मंथ से भी बड़ा क्या हो गया? ईयर हो गया। मंथ से भी बड़ा ईयर हो गया। एक साल में बारह महीने होते हैं, लेकिन इनसे बड़ा तो कुछ और है ही नहीं हमारे पास। तो ईयर के साथ भी हम क्या लगाते हैं? ईयर के साथ भी हम इन लगाते हैं। तो यहाँ पे क्या आया? India got independence in 1947। तो सिंपल सा लॉजिक था, यहाँ पे कुछ रटने की जरूरत नहीं थी किसी बच्चे को कि टाइम के साथ एट लगता है, डे के साथ ऑन लगता है। लॉजिक है भाई, पॉइंट सबसे छोटा होता है, सबसे छोटा टाइम होता है तो एट लगाया, उससे बड़ा सरफेस होता है तो उससे बड़ा हमारा डे होता है तो ऑन लगाया, उससे बड़ा एरिया होता है मतलब इन होता है, इसका मतलब क्या लगा? इसका मतलब ईयर और मंथ के साथ हमारा इन लगा। कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब अगली बात करते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और करते हैं।
कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो हमें डेफिनेटली डेफिनेटली देखनी है यहाँ पे, बहुत सारे एग्जाम्स में ये चीज पूछी जाती है। आपके पास बहुत बार टुडे दे रखा होता है, टुडे का मतलब क्या है? आज। टुमारो दे रखा होता है मतलब आने वाला कल। डे आफ्टर टुमारो दे रखा होता है मतलब परसों। यस्टरडे दे रखा होता है जो निकल चुका है। तो उन केसेस में आप कोई भी preposition यूज नहीं करते हो। I will I will come on today नहीं होगा, I will come today, मैं आ जाऊंगी। He will come next Sunday, on next Sunday नहीं होगा। तो today, tomorrow, yesterday, day after tomorrow, next Sunday, coming Sunday, इन सभी के साथ कोई भी preposition यूज नहीं होता, मतलब ना ही इन यूज होगा, ना ही on यूज होगा और ना ही एट यूज होगा। We will use no preposition with them, इनके साथ कोई भी preposition यूज नहीं होगा। इसीलिए I will come on next Sunday हमारा गलत है, क्योंकि नेक्स्ट संडे के साथ कोई भी preposition यूज नहीं होता है। हमें क्या लिखना होता है? I will come next Sunday, मैं अगले संडे आऊंगी। चले, इतना समझ गए हैं? अगर इतना समझ गए हैं तो मुझे अगले वाले क्वेश्चन का आंसर आप फट से दे देंगे, डेफिनेटली दे देंगे। अगर मैंने लिखा I live dash Kailash dash Delhi, I live dash, मैंने क्या सेंटेंस लिखा आप लोगों के सामने? I live dash Kailash dash Delhi. आपके पास ऑप्शंस हैं चार। पहला ऑप्शन है इन और एट, दूसरा ऑप्शन है एट और इन, तीसरा ऑप्शन है एट और at, fourth option is in and in. आपके पास ए, बी, सी और डी चार ऑप्शंस हैं। सभी लोग मुझे बताएंगे कमेंट करके कि इस वाले क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। याद रखिएगा एट छोटी जगहों के लिए यूज होता है, इन बड़ी जगहों के लिए यूज होता है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है एट छोटा होता है, पॉइंट छोटा होता है, इन एरिया बड़ा होता है। तो मैं क्या मैं कह सकती हूँ कैलाश छोटा है, दिल्ली बड़ा है? कैलाश एक एरिया का नाम है दिल्ली के अंदर, कैलाश छोटा है, दिल्ली बड़ा है। छोटा है इसका मतलब क्या है? एट आएगा। दिल्ली है बड़ा है इसका मतलब क्या आएगा? इन आएगा। तो डाउट्स ऐसे ही सॉल्व होंगे अगर हम बिल्कुल बेसिक से चीजों को पढ़ेंगे। मुझे रटने की कोई जरूरत नहीं, मैं बस देखूंगी छोटी जगह कौन सी है, बड़ी जगह कौन सी है। छोटी जगह होगी तो एट लगा दूंगी, बड़ी जगह होगी तो इन लगा दूंगी। Thank you.